साथियों नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। एक बहुत ही पुरानी कहावत है कि सफलता हाथों की लकीरों में नहीं, माथे के पसीने पर होती है। तो पूरी ताकत लगा दीजिए इस बार UPPCS 2023 के लिए। आप देख सकते हैं आयोग ने विज्ञप्ति अपनी दे दी है, जैसा कि एक्सपेक्टेड था। एक या दो दिन लेट हुआ, मैंने 28 तारीख का बात आपसे कहा था, जबकि 2 मार्च को ये आया है। और साफ साफ कहा जा रहा है कि 3 मार्च को डिटेल नोटिफिकेशन, आपका डिटेल जो विज्ञापन है पूरा का पूरा वो अपलोड हो जाएगा। तो 3 मार्च को आपको एक और वीडियो मिलेगा जिसमें हम बहुत सारी बातें करेंगे। लेकिन इस आए हुए विज्ञापन में क्या बातें करनी है, क्या आपके काम की हैं, जस्ट 3 से 4 मिनट में हम लोग इसको समझेंगे और इस पर बात करेंगे। देखें, सबसे पहली बात तो ये है, सबसे पहली बात तो ये है कि आयोग ने ये कहा है साफ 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 इन्होंने कहा है कि ये जो विज्ञापन हम जारी कर रहे हैं इसका विज्ञापन संख्या A one E one two zero two three है। जब भी आप सरकारी नौकरियों में जाते हैं तो विज्ञापन जो भी जारी आप करेंगे उसमें प्रॉपर नंबरिंग होती है, आपके फाइल पर नंबरिंग होती है, तो नंबर यहाँ पर आ गया। इसके बाद देख सकते हैं कि साफ साफ लिखा हुआ है, पहली ही लाइन में लिखा हुआ है कि इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन दिनांक 3/3/2023 से, यानी कि 3/3/2023 से आयोग की वेबसाइट uppsc.up.nic.in पर उपलब्ध रहेगा। यानी कि ऑप्शनल हटेगा कि नहीं हटेगा, कितने नंबर में क्या चेंज कर रहे हैं, कौन सा पेपर जोड़ रहे हैं, बस 24 घंटे लगभग आप और इंतजार करिए। आप अनुमान में ठीक है हट जाए अच्छी बात है, नहीं हटता तो भी अच्छी बात है, दोनों परिस्थितियों के लिए तैयार रहिए। इस साल से हट जाए, अगले साल से हट जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप तैयार रहें दोनों परिस्थितियों के लिए। और कभी भी सुनी सुनाई बातों पर भरोसा नहीं, जो भी होगा कल आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो इतनी बातें तो बेसिक थी जिस पर आपका दिमाग बार बार हिट कर रहा है, तो बस थोड़ा सा पेशेंस आप और रखेंगे। इसके बाद जो अहम बात है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर समझा देता हूं, आप तैयार रहिए। एक अवसर मिल रहा है आपको, बहुत ही बढ़िया, आप बिल्कुल उसको जाने नहीं देंगे अपने हाथ से। सबसे पहला आपके मन में प्रश्न आता है कि सर एज लिमिट क्या होती है, तो 21 वर्ष से लेकर के और 40 वर्ष ये सामान्य उम्र सीमा होती है। यदि इस ग्रुप में आप हैं, इस एज ग्रुप में आप हैं, तो आपका फॉर्म भरा जा सकता है। इसमें भी लोग कंफ्यूज होते हैं कि सर 21 वर्ष कहाँ, तो जब नोटिफिकेशन डिटेल आता है तो उसमें डेट लिखी होती है। वैसे इन्होंने यहाँ पर भी लिखा है कि 2 जुलाई 1983 से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए और 1 जुलाई 2000 बाद के जन्म नहीं होने चाहिए आपके, यानी कि ये आपकी रेंज है जहां से इसके पहले और इसके बाद वाला आपका डेट है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है, राइट। 1 जुलाई के बाद ना हो और यहाँ पर 2 जुलाई 1983 से पहले का ना हो, ये सामान्य कंडीशन है। इसके बाद आप जानते हैं चूंकि उम्र सीमा में छूट होती है उम्र सीमा में छूट होती है तो हम यदि छूट की बात करें तो देखिए यहाँ पर छूट क्या होती है। यदि आप, वैसे तो डिटेल कैटेगरी आपको कल मिल जाएगी, डिटेल छूट आपको मिल जाएगी, लेकिन यदि बात करी जाए तो यदि उत्तर प्रदेश के आप रहने वाले हैं तो पाँच वर्ष की छूट आपको मिलती है in the case of S C, S T and OBC, right. यदि आप दिव्यांगजन हैं तो उसके लिए आपको पचपन वर्ष, तो कुल मिला जुला करके यदि आप ओबीसी हैं या आप एससी हैं तो आपको पैंतालीस साल तक मिल जाएगा, वैसे चालीस साल तक मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर होती है, ठीक है। योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपको ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए या इसके समकक्ष कोई भी डिग्री हो, जैसे कि बीटेक, बीएससी, बीकॉम, बीए, कुछ भी आप किए हुए हैं जिसमें जो बैचलर की डिग्री है वो आपके पास होनी चाहिए, ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ये आपकी मान्य होती है। बाकी नोटिफिकेशन के अंदर सब कुछ डिटेल में लिखा रहता है, जो नोटिफिकेशन आपके सामने डिटेल आता है, ठीक है। ये इसकी ये पास होना चाहिए, अपीयर्ड नहीं कहा जाता, ये पास होना चाहिए आपको। आप थर्ड ईयर में हैं या फाइनल ईयर में हैं तो मैटर नहीं करता है, मैटर ये करता है कि आप पास होने चाहिए, ठीक है। सिलेबस की बात करें साथियों तो सिलेबस के अंदर यदि हम प्री की बात करें तो history, polity, geography, economy, physics, chemistry, biology ये बेसिक होते हैं, करंट अफेयर होता है, यूपी स्पेशल होता है, ठीक है। सिलेबस के साथ साथ मेंस पर अलग से बात कर लेंगे। सिलेबस के साथ साथ हम बात करें EXAM PATTERN क्या होता है, तो प्री में आप जानते हैं दो पेपर होता है, प्री में दो पेपर होता है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन को जीएस कहते हैं आप, पेपर टू को आप सीसैट कहते हैं या जीएस वन जीएस टू कह सकते हैं इसको। यहाँ पर आप जानते हैं कि 150 क्वेश्चन होते हैं और यहाँ पर 100 क्वेश्चन होते हैं। ये 33% क्वालिफाइंग होता है और इस 150 क्वेश्चन के आधार पर आपकी प्रीलिम्स की मेरिट बनती है। याद रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर दोनों ही कंडीशन में वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होती है, इस वजह से आपको बहुत ही अलर्ट रहना होगा। बाकी आप एग्जाम कैसे क्लियर कर सकते हैं, 150 में से 130 प्लस कैसे आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसका वीडियो मैं आपको वीडियो के लिंक में दे रहा हूं, आप आराम से देख लीजिएगा। उस पर मैंने प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाई है। जितने भी आपके मन में सवाल हैं, जिसे हम लोग कह सकते हैं कि फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन आपके हैं, उस पर मैंने वीडियो लेक्चर की पूरी सीरीज बनाई है, जिसका मैं प्लेलिस्ट का लिंक ही मैं डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिएगा, आराम से आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इन छोटी छोटी बातों को लेकर के, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें कि आपकी रणनीति कैसी होनी चाहिए, तो अब देखिए वक्त आपके पास बहुत कम है। मोटे तौर पर मैं बताऊं तो सत्तर दिन के आसपास का आपके पास वक्त बचा हुआ है। सत्तर दिन के आसपास का वक्त जो बचा हुआ है, इसमें आप ऐसा क्या करें तो निश्चित रूप से आप एश्योर कर सकते हैं कि आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करेंगे। उसके लिए आपके पास बहुत ही सटीक तरीके की रणनीति होनी चाहिए और इस रणनीति में हमारा ये अमृत बैच आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। क्यों मदद करने वाला है साथियों कि ये बैच 120 घंटे के आसपास कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी टॉपिक आपका फंस रहा है, सीधा आप उस वीडियो पर जाएंगे। इस बैच की क्या विशेषताएं हैं, कैसे ये इतना स्पेसिफिक है, इसको मैंने एक दूसरे वीडियो में बनाया बताया है, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जा सकते हैं, देख सकते हैं कि मात्र 120 घंटे में हमने किस प्रकार से सुपर स्पेशल लेक्चर के माध्यम से अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करते हुए आपकी प्रीलिम्स की समस्या को हमने खत्म किया है special fact sheet technique method का यूज करते हुए। और यकीन मानिए कि इस बैच को आपने प्रॉपरली कर लिया तो प्रीलिम्स आपका 100% कंफर्म है कि क्लियर हो जाएगा। बस आपको जो बातें मैंने बताई हैं, जितना हमने उसमें कहा है कि आपको ये ये करना पड़ेगा, वो आपको करना ही पड़ेगा। आप उसको बिना किए हुए उम्मीद ना रखिएगा, क्योंकि लुसेंट आपको पढ़नी पड़ेगी, घटना चक्र से एमसीक्यू आपको सॉल्व करना पड़ेगा, और जो मैं बता रहा हूँ उसको दो बार तीन बार रिवाइज करके प्रैक्टिस करना ये आपका काम होगा। और कुछ जानना चाहते हैं तो दिए गए हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर जरूर मुझसे एक बार बात करिए। इन्हीं शब्दों के साथ ढेर सारी शुभकामनाएं। जब कल एक बार नोटिफिकेशन पूरा आएगा तो फिर एक कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो मैं आपके लिए लाऊंगा कि क्या EXAM PATTERN में चेंज हुआ है और क्या नहीं हुआ, ठीक है। तो इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, जय हिंद।